गतवर्ष भी मुझे उन छात्रों को मिलने का मुका मिला था जो परिक्षा के लिए तैरी कर रहे थे इस बार मिन मुझे मुका मिला है मैं सिक्षा विफा काभारी हूँ कि मुझे आप लोगों के मिलने का मुका दिया आज खुशी की बात ये है कि करीब करीब हिंदुस्तान के सभी राज्जों के विद्यारति आज यहां मौझूद है एक प्रकार से लगू भारत मेरे सामने है लेकिन दूसरी इस प्रकार से भावी भारत भी मेरे सामने है आप लोगों से समवाद करने से पहले आज सुबह ही हमारे देश के पूर्वरक्षा मंत्री स्रिमान जोर्ज फरनाडी उनका नीधन हो गया वे एक जुजहरू नेता थे जन्भुभुमी कहीं, कर्भुभुमी कहीं जन्पतिनी दित्व कहीं एक प्रकार से पूरे भारत में रचे बसे थे वो आपातकाल में, इमर्जन्सी में लोग तंद्र की स्थापना के लिए बहुत बड़ा संगर्श किया था वो ने लेकिन गत कई वर्षों से वो बिमार थे, अनकॉंशियस थे, सौनों तक बिस्तर पे रहे, आज वो हमें छोड़के चले गए, मैं आदर पुर्वक्ष, जोड़ साब को स्रिधा सुमनर्पित करता हूँ, साथ्यों ये परिख्षा पे चर्चा, पिछले बार और इस बार में अनुभव के आधार पर काफी बढ़लाव आए है, दुनिया के कई देशों से भी लोगों की मांग थी, तो वो भी जूट रहे हैं, उसी प्रकार से भारत के भी सभी राज्यों से प्रतनिदित्व हो, वहां के भी ध्यार्जों से बात हो, इसमें सीनियर स्टूडन्स भी हैं, जूनियर स्टूडन्स भी हैं, और ये बात अधूरी रहती है अगर इसमें अभीभावक न होते, पैरेंट्स न होते, टीचर्स न होते, और इसलिए कोशिस है की गई है कि एक प्रकार से विद्यार्थे के जीवन में जो सीधे संपर्ग ना आते हैं, उन सबसे समवाद करने का यह आवसर बने, अभी जो एक अंदुरुत्य प्रस्तुति हुई, मैं समझता हूँ कि उसमें जो बाते बताई गई है, उसके बात मेरे कोई भाशन की आवश्रक्ता नहीं है, वो सारी बाते उसमें समाहित है, अगर हम उसको ही आज का संदेश मान ले, तो मेरे समेट यहां उपस्तित और देश में इस कारकम को देखने वाले हर किसी के लिए, एक नाया विश्वास पैदा करने वाला, नहीं आशा पैदा करने वाला, वो एक नुरुत्य प्रस्तुति थी, मैं उन सब को बहुत बढ़ाई देता हूँ, और उस पुरे कारकम में, रीना ने जो कमाल दिखाई हैं, दो हाथ नहीं, एक पैर नहीं, फिर भी जिन्दकी का जज़्बा कुछ और है, अभी हम देख रहे थे वीडियो पुराना, उसमें भी मने बताया था, यहां आप भूल जाएए, कि आप किसे समारों में बैठे हैं, आप ऐसा ही मानिए, कि आप अपने परिवार में बैठे हैं, और परिवार में ही गप्प गोर्श्टी कर रहे हैं, और अपना ही परिवार का कोई चीर परिज़्दी चहरा हम से गप्प मार रहा है, अगर यह हलका भुलका मातावन रहेगा, तो शायद मुझे भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, मेरे लिए ये कारकम किसी को उपदेश देने के लिए नहीं है, न मुझे अभी भावकों को कोई उपदेश देना है, न टीचर्स को कोई उपदेश देना है, और नहीं विद्यार्थियों को देना है, मैं यहाँ आपके बीच, खुद को अपने जैसा, आपके जैसा, आपकी स्थिती मनस्थिती वाला, कुछ पल मैं जीना चाहता हूँ, जैसे आप जीते हैं, आई ये शुरू करते हैं, कहां से शुरू करेंगे? माननी, इस बार स्टूडन्स भी हैं, टीचर भी हैं, और पेरेंस भी हैं, और वो भी देश से भी हैं, विदेश से भी हैं, सबसे पहले, रूली दत्ता जो की कोलकता से हैं, एक टीचर हैं, और वो आपसे सवाल पूछना चाहती हैं. आपके टीचर हमें उन पैरेंस को क्या कहना चाहिए, जो ये समझते हैं कि एक्जाम से उनके बच्चों का भविश्य या तो बन सकता है या बिगड़ सकता है मानिय इसी से मिलता जुलता ही एक और सवाल है जो हमारे बीच में इस वक बैठे हैं जो कि basically केरला से हैं लेकिन दिल्ली में रहकर सिविल सर्विसेज की तयारी कर रहे हैं आप से कुछ पूछना चाहते हैं मानिय प्रथान मंत्र जी नमस्कार मेरा नाम रोहिश्री है मैं केरला का रहने वाला हूँ और मैं अभी दिल्ली में यूपीसी की तयारी कर रहा हूँ महोदय हमारे पेरंट्स और हमारे टीचर्स का हमारे उपर कुछ ज्यादा ही उमीद रहती है जिसके वज़े से हमारे उपर बहुत प्रेशर भी रहता है महोदय मुझे लगता है आपका भी हाल कुछ हमारे जैसा है देश्वासियों को आपसे कुछ अधिक ही अपेक्षाए है प्रसान मंत्री जी आप हमें बताइए आप इस एक्सपेक्टेशन के साथ कैसे डील करते हैं और हम इसके साथ कैसे डील करें धन्यवाद आप केरल्स हैं लेकिन मुझसे भी जादा अच्छे हिंदी बोल रहे है आप कैसे बहुत हो को जब दसवी या बारे भी करक्षा में जाते होंगे या फाइनल एक्जाम होगा किसी को दिन में दो दस बार सुनना पड़ता है समझ नहीं आता है दोस्तों के साथ तंगी फोन पर बठे रहे हो चलो कंपूटर छोड़ो कुछ पढ़ाई करो क्या कर रहे हो ऐसा ही बता है ना सच बताई है ना दरसल परिक्षा का महत्वा तो है उसका इंकार नहीं कर सकते और मैं ये तो नहीं कह सकता हूँ अरे परवा मत करो यार जो होगा सो होगा देखा जाएगा ऐसा तो नहीं कह सकता हूँ लेकिन क्या ये परिक्षा जिन्दगी की परिक्षा है क्या कि उस क्लास की परिक्षा है अगर एक बार मन में ताय करें बहुत ये एक्जाम दस भी कक्षा की है ये एक्जाम बारह मी कक्षा की है ये मेरी जिन्दगी का सोटी नहीं है अगर इतना से हम सोच लें तो हमारा जो भार है बोज है वो भी कम हो जाएगा और शायद उस एक काम के लिए हमारा फोकस बढ़ जाएगा अभी नहीं तो कभी नहीं ये जो कुछ कहते हैं न भई अब दस्वी में गया तो सब बेकार दिन की पूरी ऐसा कुछ नहीं है परिक्षा के गलियारे से ही निकली हुई जिन्दगी होती है अचा नहीं है उसके भार भी भावत बड़ी दुनिया पूर्पी है बहुत पहले मैंने कविता पढ़ी थी उसमें बढ़िया बाक्य था उसमें लिखा था पूरी कविता तो मुझे याद नहीं आज कुछ खिलोने के तूटने से बच्पन नहीं मरा करता है मैं समय तो उसमें बहुत बड़ा संदेश है कुछ खिलोने के तूटने से बच्पन नहीं मरा करता है एक आथ एक्जाम में कुछ इदर उदर हो जाए तो जिन्दगी ठायर नहीं जाती है लेकिन जीवन में हर पल कसोटी होना बहुत जरूरी है कसोटी हमें कस्ती है कसोटी के से हम एक नई उर्जा प्राप्त करते हैं हमारा जो भीतर की जो उत्तम से उत्तम विधा है वो प्रगठ होने का आफसर होता है अगर हम अपने आपको कसोटी के तराजू पर जोंकेंगे नहीं तो जिन्दगी में ठहराव आ जाएगा और ठहराव जिन्दगी नहीं हो सकती जिन्दगी का मतलब होता है गती जिन्दगी का मतलब होता है सपने जिन्दगी का मतलब होता है जी जान से उसको एच्चिव करने के लिए लगे रहना और दूसरी बात है प्रेशर कभी कभी तो हम बालकों की मनस्तित ही ऐसी होती है कि एक अबस्ता में हम पहुंच जाते हैं कि मां ममी पपा कुछ भी कहे तो मैं लगता है यह मेरा बिकाड रहे हैं मैं जो कर रहा हूं सही है इनको कुछ समझने आती है ऐसा ही होता है ना यह कुछ समझते ही नहीं है ऐसा होता है ना पहले हम खास करके मैं स्टूडन से कहना चाहूंगा कि हम अपने माबाब जो कहते हैं उसको इमिजेड रियक्ट न करें गौर से सुनें सुनते समय भी उनको लगना चाहिए का आप अटेंटिव है आपको अच्छा लग रहा है कि बहुत चाव से सुन रहे हैं एक आथ बार पुझे अरे मम्मा यह समझनी आज रहे हैं यह क्या क्या रहे जी एक बार इतना कर लीजिए शाम होते होते मम्मा कहेगी कि बेटा सुबह मने बहुत कह दिया तुझे आपको मम्मा को सब्जारा नहीं पड़ेगा वो आपने आप सब्जाएगी इसलिए छोटी चीजे वहवार की होती है और फिर कभी जब मम्मा पपा अच्छे मूड में हो तो आप ही अपना दृष्टिकॉन कि मैंने बहुत सोच आपने उन दिन कहा था ने मंडे को बहुत अच्छी बात बताई थी मैंने कोशिश भी की अब मैंने कम पड़ गा मुझे बताई ने कैसे करूँ आपकी एक्जाम पूरी उनकी एक्जाम शुरूँ गंटे भरूं को सबजी आएगा क्या जवाब थे इसका मतलब यह निए कि मैं मैं आपके माबाप का बोलती बन करना सिखाता हूं आपको लेकिन कभी कभी न सुनने से टकराव पैदा होता है बाद में माबाप से आप आप देखे एक मित्र भाव से आपका समवाद सुरू होगा वे आपके हेल्पिंग हैंड हो जाएंगे मेरी अभीभावकों से भी आग रहा है कि कहीं एता को नहीं है कि आपने बच्वन में सूचा था डॉक्टर बनना है अब क्लर्क बन गए वो सारी से जा बच्चों पटे रहे हो वो माबाप बीफल है जो अपने जीवन की अधूरी चीजें अपने बच्चों पर थोप करके उनसे करवानी की कोशिश रखते हैं उन्होंने नहीं करना चाहिए उसके भीतर जो पोटेंशल है जो सामर्त है उसको जानने पहचाने का प्रयास करना चाहिए अच्छा ऐसा नहीं है कि किसी माबाप को इसके लिए ट्रेनिंग की जरूत होती है आप आप आपने देखा होगा घर में छोटा बच्चा होता है वह उठकर के चलना सिकता है तो मा क्या करती है वह उठता है एक दो कदम करके घर जाता है तो डाड़ती है क्या ताली बजाती है करिंग ताली बजा थी जो लगता है कि गिर्ना बुरा नहीं है कि उससे को मां को किसी प्रधान मतनिय लेक्चर दिया था क्या जिए पर Kissi किताब में पड़ा था ढूंगOhIch उसको मालूम है कि बच्च canyon को बढ़ाना है धीक पिर क्या करेगीiben्या कि तीन चार कदम चलना है आपाऊ हड़ती जाएगे इसा करती है नोगा और बच्चे को है कि मैं जारा दौड करके ले आ उसका हौसला भुलंद करती है मापापा, लेकिन यह सब घ्सन होने के बाद, बच्षपन में सब किया होने के बाद भी, एक स्थिती आने के बाद मा का मन हो जाता है बाप का मन हो जाता है बस अब तो वो तयार हो गया मुझे कुछ करने की जरूर नहीं है गलती वहीं से सुरू होती है मा बाप ने जीवन भर बच्चे को उसी रुप में देखना चाहिए पुछकारना चाहिए तो सहीद करना चाहिए अगर गीर भी जाता है तो होसला बुलंद करना चाहिए उसको नीचे गीरता हुआ देख करके उसको डान्टे रहने से कोई परिवर करना है जहां तक अपेक्षाओं का सवाल है एक प्रकार से अपेक्षाएं अच्छी चीज है मैंने कहा नो बालक को मा दूर रहकर के दोड़ाती है वो अपेक्षा है कि भई तुम अब दस कंदम दोड़के मेरे पास आओ अपेक्षा आवशक होती है अपेक्षाओं के कारान हमें भी कुछ जादा करने की इच्छा जटती है अगर अपेक्षाओं नहीं होगी तो आप मुझे बताएए एक पेशंट हो जिसमें जीने की इच्छाओं नहीं हो अब ठीक होने का मनी ने करता हो ऐसे ही मुर्ति का इंतजार करना है कितने ही बढया से बढया डॉक्टर ला दो कितना ही बढया से बढ़ी अस्पतार ला दीजिए वो पेशंट हो सकता है क्या हो सकता है तो निराशा में की गर्त में डुबा हुआ समाज या व्यक्ति या परिवार कभी किसी का भाला कर सकता है और इसलिए आशा और अपेक्षा उर्द्व गती के लिए अनिवार्य होती है और मैं जिसे आपने प्रशने पूछा क्योंकि आप आई-एस बनना चाहते हैं तो आपके मन में यह सवाल स्वाभाविक था यह बहुत स्वाभाविक है कि वी समाज में अपेक्षा हो निरहाशा नहीं होनी चाहिए और न आगे छोड़ो यार यह मोदी जी तो ऐसे ही है कुछ होने बाला नहीं चलो यार अपना काम करें जी नहीं वो कहता है मोदी जी आप है और यह नहीं होता है यह तो विश्वास है मैं तो चाहता हूँ लोग कहते हैं मोदी ने बहुत aspirations जगा दिये मैं तो चाहता हूँ सबासो करोर देश वास जो के शबासो करोर aspirations होने चाहिए उसको उजागर करना चाहिए देश तभी चलता है के बोज में दबने नहीं चाहिए हमें अप्रिक्षाओं को पूरी करने के लिए अपने आप तो सज्ज करना चाहिए चलिए घंबा हो गया जवाब आपका सर जम्मू से हमारे साथ जूड रहे हैं कृष्ण कुमार शर्मा जो की एक अभी भावक है इनकी एक परेशानी है जो वो आप से शेयर करना चाहते हैं मेरा नाम कृष्ण कृमार शर्मा है मैं लूप लगर जम्मू का लाने बाला हूँ आज कल बच्चों परहिनी हम पेरान सवर भी हमारे साथियों का दवाब होता है किसका बच्चा कितने अच्छे अंग लाता है इस टेंशन से बाहर कैसे निकला जाए दने बाद सर्ट इसा ही एक सवाल है नौथीस्ट यानि इंफाल से पेवम नीला कुमारी ने पूछा है ये भी एक अभी भावक है अभी भावक के रूप में मेरे बच्चों के एक्जाम के वक्त मैं तनाव मुक्त कैसे रहूं मार Newton टैंस नाओ थे द्वारा भी बेंगलोड से एक सवाल पूच रही है Лावना ये एक स्टूडन्त ने बूशन टीजूर sprinkle जानि सट मैश पनार्स कोल की शित रोड बैंगलो इन विवह ऑवव घम योशन थैंस नामो योशन sir today my question is how can we students overcome the fear which has been pressure and fear which has been created by our parents teachers and all our loved ones students हमारे parents teachers तथा हमारे प्रिया जनों के द्वारा बनाए गए दबाओ का डर मन से कैसे निकाले sir बच्च और पेरेंस दोनों के ही तनाओ की बात हो रही है हम सब उच्सुक हैं आपका जबाब सुनने के लिए अभिभावकों के लिए मेरा यही आग्रह होगा कि आपके सपने भी होनी चाहिए अपेक्षाएं भी होनी चाहिए लेकिन प्रेसर से परिस्तिती बिगड़ जाती है जब भी आप बच्चे को कभी बहुत बढ़िया मनों खाना बनाए आपने वो अपने मन से खा रहा है लेकिन चूक ही आपने अच्छा बनाया है आपको बहुत पसंद है फिर बच्चे को को खाओ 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 तो खड़ा हो करके चला जाता है होता एक नहीं होता है प्रेशर से रियक्षन आता है ऐसा नहों इसका हमने पूरा ध्यान रखना चाहिए लेकिन माबाप ऐसा क्यों करते हैं उसके पीछे एक मनोवग्यानी कारण है और मनोवग्यानी कारण यह है कि वे कभी-कभी अपने यार दोस्तों या फैमिली फंक्शन में या सोशल फंक्शन में जाते हैं तो अपने बच्चे का रिपोर्ट कारड अपना विजिटिंग कारड बना करके ले जाते हैं यह सबसे बड़ी समस्या की जड़ है कि उनको सोसाइटी में मेरा बेटा यह किया मेरे बेटे ने यह किया मेरे बेटे पस इसुकर लेकर गूमते रहते हैं और इसके लिए वो आपको घर में आ करके अच्छा आप ठीक न करें तो घर में डारते हैं मैं कैसे जाओंगा उसके शादी में तू क्या रिजन्ट लाया है मुझे पूछेंगे तो मैं क्या करूँगा ऐसे ही करते हैं न याने आपका सफलता या फिपलता उनके सोशल पर जैसे को पतानी बड़ा बड़ा पहाड गिर जाता है और उसके कारण वे हमेशा कोशिस करते हैं कि उनको समाज में एक स्थान बना रहे हैं इसलिए माबाप बच्छों पर यह प्रेसर डालने की आदत बन जाती है इरादा नहीं है उनका उनको साथ हमें अन्याइनी करन लेकिन अगर वो भी सही तरीके से को करें हकीकत में माबाप ने एक उमर के बाद बच्चे से नाता तोड़ दिया होता है जब छोटा बालक होता है तो वही माबाप उसकी गलतियों का वरनन बखो भी अपने महमानों के बीच करते हैं कल इसने ऐसा कर दिया उसने पूरा दूद का बॉटल गिरा दिया उसने कल उसका गरम चाही नीचे गिरा दी जल गया गलतियों का भी वरनन करते हैं क्यों उसकी activity को नोट करते हैं हम अपने बच्चों के बाला कवस्था में उसकी हर बारीकी से देखते हैं लेकिन साथ-ाठ साल की उमर होने के बाप हमें लगता ही नहीं है कि उसकी हर बारीकी को देखना चाहिए अब उसमें क्या बढ़नावा रहा है कौन से रूची के ले रहा है क्या कर रहा है कैसे कर रहा है करीब करीब माबाप का इनाता बच्चा साथ-ाठ साल का हो रहा है तो तूटता उसको अफजर करना चाहिए अफजर करने का मडलब नहीं है कि आपने सोचा उतनी सामें ढालना चाहिए देखते रहना चाहिए कि उसकी ताकत आपको ध्यान में आएगी अगर इतना सा कर ले तो यह जो प्रेशर का माताउन बन जाता है उससे मुक्ति मिल जाएगी प्रदान मंत्री जी इस वक्त हमारे बीच में एक मा मौझूद है जो कि बेसिकली असाम से हैं पर दिल्ली में रहती हैं थोड़ा परेशान है और उनकी प्रॉबलम मुझे लगता है कि बहुत कॉमन प्रॉबलम है कुछ कहना चाहती है मधुमीता सेन गुपता आदन्य प्रदान मंत्री जी नमस्कार मेरा नाम मधुमीता सेन गुपता है मेरा बेटा कक्षा नवी का चात्र है महोदैर पहले मेरा बेटा परहाई में बहुत अच्छा था टीचर्स अप्रिशेट करते थे लेकिन अभी कुछ समय से ऑनलाइन गेम्स की तरफ उसका जुक की है लेकिन मुझे लगता है मैं असफल हूँ क्रिप्या मेरा मार्क दशन कीजिये कि मैं इस स्थिती को कैसे समालू धन्यवाद पारिनी क्रिप्या इस पर अपने विजार प्रकट करें यह पब जी वाला है क्या यह तो फ्रेंट लाइन वाला होगा यह समस्या भी है समाधान भी है हम यह चाहें कि हमारे बच्चे टक्नलोजी से दूर चले जाएं फिर तो वो एक प्रकार से अपने सारी जिंदिगी से प्रकार से पीछे की तरफ जाना शुरू होगा और इसलिए उसको यह टक्नलोजी के समन में प्रोचसाहित करना चाहिए लेकिन उस टक्नलोजी का क्या उप्योग करता है क्या टक्नलोजी उसको रोबोट बना रही है क्या यह इंसान बना रही है अगर माबाप थोड़ी रूची लें कभी खाना खाते समय चर्चा करें टक्नलोजी की इस बताई यह इन दिनों क्या चल रहा है कि इस परकार के नईने, यह एप्स था है, तो उस बच्चे को लगे था मैं जो कर रहा हूं और मेरे बाबाप मैरी मदद करेंगे तो पहला काम तो आप फोन को रोगुए मैं देहिए रहाई करीब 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 हे एक मोबैल फोन है कि हो सकता है कुछ लोग यहां प्रदान मंदिर के कारेकम में होंगे लेकिन कोशिश करते होंगे दोस्कों बताने के लिए मैं यहां बैठाओं इससे क्या होता है कि पुलाई दीरे दीरे हम सिकूरते चले जा रहे हैएं य। हमें अगर सिकूर देती है हमें नयरो बना देती हैं कि हमारी सोच भी बड़ी नयरो बन जाती है तो शायद हमें जीवन को बहुत बड़ा नुक्षान हो रहा है टेक्नोलोजी का उप्योग हमारे एक्सपांसिंट के लिए होना चाहिए, मेरे सामर्थ हमें बढ़ोतरी के लिए होना चाहिए और इसके लिए टीचर्स ने भी बार बार इन विशों की चर्चा करते रहना चाहिए तब जाकर के होगा, अतरवाइब जैसे बच्चे खेल के मैदान में नहीं है कभी-कभी माबाप को लगता है पढ़ना बहुत अच्छा है लेकिन परिशा की दिनों कि कुछ दिन पहले बिमार हो जाता है तो माबाप का पसीना शूट जाता है अरे भाई पहले उसको किताब पढ़ता है कई खेल के महदान में भी तो बेजना था आप में से कभी सोचिए मैं कभी मेरा ये मेरी बच्चों के साथ बातचीत करने का मेरा ये पिछले मुख्यमंतरी साथ अब से एक लगातार कारकम चल रहा है अब रूप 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 का रंग बदलता जा लगे मैं करता रहता हूँ मैंने देखा है कि मैं कभी बच्चों को पूछता था कि कितने बच्चे हैं जिनका दिन में चार बार मेहनत करने के कान पसीना आया है शरी पे आप हैरान हो जाएं कि गाउं के बच्चे भी कहते थे नहीं ऐसा तो नहीं होता है अब ऐसी कैसी जिंदिगी हसना खेलना खुले मैदान में ये जीवन का हिस्सा होना चाहिए और वो एक नई उर्जा देता है और इसलिए टेकनोलोजी का सही उप्यो कैसे हो मैं स्वयम टेकनोलोजी भहुत शक्तिशाली मानने वाला बेखती है मैं खुद इसका उप्यो आज भी जो मैं दुनिया के इतने देशों के साथ और देश के लोगों से बात करना उसका कारण टेकनोलोजी का उप्योग है तो एक ही चीज कि ये दो अच्छे पहलू होते हैं एक किसी को बहुत सीमित कर देता है तो दूसरे को बहुत विस्तृत कर देता है आपकी ये चींता सही है लेकिन आप उसके साथ बैठिए उसको कभी आप काम दीजिए कि मैंने सुना है कि नौर्थ इसमें एक ऐसा चावल पकाते हैं देखो बैठा टेकनोलोजी में ज़रे ढून के मुझे बताओ कैसे बनता है वो चावल तो उसको लगेगा हाँ मा मुझे टेकनोलोजी की मदद से खुद को चावल पकाने का नागलेन की पद्दर ही क्या है वो टेकनोलोजी आप कमा सकती हैं उस पर आप दिरे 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 उसको ले जा सकते हैं और अप अभी उसका पूच सकते हैं Mün einहीं आज आज हमने सुना है के दाना topic साइक लो ना आ थो तुम देख नहीं साइकलोननने खबर कैसे देते हैं तो वही बच्चा उसे काम करेगा आप को दीरे-दीरे- चाहिए और उसको लगना चाहिए कि वो बच्चा विकास की दिशा तो गलत रास्ते पर जाने से बजाए समय बर्बार्द करने के बजाए खूदी एक खेल कुद के अंदर रहने के बजाए और मैं से बता हूँ जुरा प्ले स्टेशन से प्ले फिल्ड में चला जाए को तो उ इस वक्त मौझूद हैं इनका सवाल थोड़ा सा हटके है वंश नमस्कार सर सर मेरा नाम वंश अगरवाल है और मैं मानव रचना इंटरनाशनल स्कूल फईदाबाद की कक्षा दसवी कचातर हूं सर मेरा आपसे यह सवाल है कि हमें अपने लक्षे को निर्धारित कैसे करना चाहिए हमें अपने लक्षे को निर्धायत करने में कंजर्वेटिव होना चाहिए यह सदैव बड़ा लक्षे निर्धायत करना चाहिए इसमें आपका अनुभव क्या कहता है धन्यवाद मारेनी इस पर हम सब को कुछ पता है मैं आप से एक सबाल पूछू जरा हाथ उपर करना हूँ ऐसा कितने लोग मानते हैं कि लक्ष बहुत छोटा होना चाहिए जरा हाथ उपर करें जो यह मानते हैं कि लक्ष बहुत छोटा होना चाहिए ऐसा कितने लोग है दो तिन लोग ही है जो मानते हैं लक्ष बहुत बढ़ा होना चाहिए कितने हैं तो डेमोग्रेटिक वे में तो ताय हो गया हम लोग गुजराद में बच्पन से कहावत सुनते हैं निशान चुक माफ नहीं माफ निचू निशान यानि अगर निशान चूक जाते हैं तो माफ हो सकता है लेकिन अगर निशान नीचा रखते हैं तो उसके लिए कोई माफ ही नहीं हो सब्सक्राइब जब लक्ष ताय करते हैं तो मेरा एक मत रहता है कि लक्ष ऐसा होना चाहिए जो पहूंच में हो लेकिन पकड़ में नहीं यानि लगता है मालिये मुझे हाँ छूडा है मैं कोशिश कर रहा हूं नहीं छूड़ मेरी पकड़ में नहीं है तो फिर नया लक्ष की प्रेणा उसी में से पैदा होगी और इसलिए लेकिन ऐसा भी नहीं हो कि हम कुछ नहीं करने के लिए बड़े बड़े लक्ष की बाते करते रहें मैंने कुछ बच्चे ऐसे देखे हैं कि ग्रेजुएशन के बाद पूछें कि क्या करते हो तो मैंने देखा था वो कहते थे सीए कर रहा हो तो मैं हरान था इतने सारे लोग सीए कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं तो बता चला कि वो यह मैं कोई 20 साल पहले की बात कर रहा हूं कि यह सीए कर रहा हैं वैसा क्यों कर रहे हैं तो मैंने थोड़ा उनके परिवार इधर उधर बाते करते देखने मैंने पाया कि कुछ नहीं करता हूं यह जवाब बना भारी रहता है अब 20-22 साल की उमर हो गई है रिष्टे भी आते हैं तो माबाप क्या जवाब दे तो वो भी आसानी से कहते बेटा सीए कर रहा है अब यह लक्ष नहीं है जी यह तो एक प्रकार थे चालबाजी है अपने आपको सुरक्षित करने की हमें पहले अपने आपको भली भाती जानना चाहिए अपने तरीके से जानना चाहिए किसी के संदर्ब में नहीं अपने माबाप के सपनों के संदर्ब में नहीं अपने टीचर के संदर्ब संदर्ब नहीं अपके प्रधान बंदरी के भाशन के संदर्ब में नहीं खुद के संदर्व में मैंने जो ताई किया था पहले क्या हुआ उसका उससे आपको पता चलेगा हाँ मैं इतना तो कर सकता हूँ तो ताई करो यहां नहीं रुकना है पांच कदम और जाना है लक्ष अपने सामर्थ के साथ जुड़ा हुआ होना चाहिए और ऐसी जिंदगी कभी नहीं होनी चाहिए और इसलिए मेरा मत रहेगा कि लक्ष साफ होने चाहिए लक्ष दो प्रकार के भी होते हैं एक अंतिम लक्षी प्राप्ति के लिए छोटे छोटे आपने देखा होगा कोई जो बड़ी पहाडी चरता है तो पहले चोटी चोटी पहाड़ियों को लक्ष बना करके चरते चरते उसको सिद्ध करके फिर अगली चोटी पे जाता है हमने भी कोशिज ही करनी चाहिए तब जाकर के मैं समगता हूँ कि हम लक्ष के साथ जीवन को चला सकते हैं और उस लक्ष को प्राप्त कर सकते हैं और लक्ष अगर प्राप्त नहीं हुआ है तो हमने एक बार इंट्रोस्पेक्ट करना चाहिए देखना चाहिए अंदर कि मैंने इताय किया था कहां कमी रही मेरी मेहनत में कमी रही मेरे प्लानिंग में कमी रही इन छोटे छोटे लक्ष का verification करते रहेंगे तो बड़े लक्ष तक जाने में कोई बड़ा हाथसा नहीं होगा आप उसको आशानी से करेक्ट करते जाएंगे पार करते जाएंगे तो लक्ष सिरफ होना इनप नहीं है लक्ष पाने के रास्ते में आपका कितना concentration है आप कितनी energy कितनी लगाते हैं किस काम क आपको भी सामर्थवान बनाता है Sir, Tamil Nadu से एक छात्र नरेन अपने मन की बात आप से कहना चाहते हैं Namaskar Sir, I am Narendran from Pollachi, Tamil Nadu Sir, your ceaseless efforts to uplift our nation, inspire all of us whenever we face impediments or setbacks whether in exams, sports or any other competitive scenarios What motivates you Sir to be energetic and tirelessly enthusiastic in your 17 hours hectic work schedule As students, how can we other two proper time management schedule in accomplishing our goals? Thank you Sir जब हमें exams या खेल या किसी प्रत्योगिता में असफलता मिलती है या मुश्किले आती हैं तो आपके द्वारा राष्ट को लगातार उचाईयों तक ले जाने के आपके प्रयास हमें हमेशा प्रेरणा देते हैं सत्रह घंटों की आपकी व्यस्ते दिन चर्या में आपको उर्जावान बनाए रखने और बिना थकान महसूस किये उत्साहित रखने में ऐसी क्या चीज़े जो आपको हमेशा मोटिवेट करती है हम अपने लक्ष को पाने के लिए प्रॉपर टाइम मैंजमेंट स्केजूल का पालन कैसे करें मारीनी कृपया बताएं आपने अपने परिवार में देखा होगा आप कभी ठक जाते होंगे आप कभी बोर हो जाते होंगे आपका मन भी करता होगा नहीं यारे कुछ और करें लेकिन क्या कभी सोचा है कि हमारी मां का भी तो शरीर होता है उसको भी कभी ठकान लगती होगी उसको भी को बिमारी आती होगी उसको भी मन करता होगा चलो आज सोजा लेकिन वो हर पल कितनी विमार क्यों नहों हो बच्चे का स्कूल से आने का समय होगा तो हसते हुए चैरे के साथ दरवाजे पर खड़ी रहती है अगर उसको कोई समाल पूछे मां तेरे में यह उर्जा कहां चाहती है तुम दिन में 2400 गंटे 8 गंटे कीचन में खड़ी रहती हो इधर दोड़ती हो टेलीफोन आया तो उसको उठा लेती हो गर की घंटी बजी तो दोड़ जाती हो महमान आया तो पानी पला लेती हो काम वा परिवार मेरा है सदस्य मेरे है मा के मन में भाव होता है मैं नहीं तो तो कौन करें जब यह भाव पैदा हो जाता है अपने पन का तो फिर उर्जा आपने आप आती है ठकान कभी घर का धरवाजा नहीं देखती है मेरे लिए भी सवासो करोर देशवासी मेरा परिवार है और सवासो करोर देशवासी मेरे परिवार है तो मैं ठकान मैसूस नहीं करता हूं हर पल मैं सोचता हूं रात को जब बिस्थर पर जाता हूं तो सुबह का सोच करके जाता हूं दिन भर कितना किया नहीं किया बात की बाद है कल सुबह नए उत्सास निकल पड़ूंगा यह सोच करके विस्तत वे जाता हूं और नए उमांग नई उर्जा के साथ आता हूं कि जहां तक टाइम मेनेजमेंट का सवाल है आप अगर किसी से समय मांगे और वो यह कहें कि मैं बहुत बीजी हूं कि मेरे पास इन दिनों समय नहीं है तो आप लिख के रखिए वो जूट बोलता है मर्डब उसको समय का उप्योग आता नहीं है ऐसा कभी नहीं हो सकता है अगर आप अपने समय के समन्द में जागरूट हो कि आप में से बहुत कम लोग होंगे जिनोंने सचमुच में अपने 24 गंटे की दिन चरिया का एट लिस्ट वन विक का एनालिसिस किया होगा बहुत कम होगे आप एक काम करजिए बीते हुए एक सब्ता में आप सुबह से साम तक अपना याद करके लिखो समय का क्या उफ्यों किया तो आपको जुब पता नहीं होगा यह समय निकलेगा यहां उप्यों करोंगा ताइम मेनेजमेंट यह हमारे अपने बात अपने हाथ की बात होती है हम इसको बड़ी आसानी से कर सकते हैं और इसके लिए कोई बड़े MBA बहुत बड़ी कोई अक्सपड की किताब पढ़ना कोई जरूरी नहीं जी आप सिंपली अपने हां घरकाम के लिए आने वाली महिला को जर अबजर कीजिए इन दिनों एक ही परिवार में घर काम करने वाली जो लोग होते बहुत कम होते हैं बे दस बाना घरों में काम लेते हैं और उनको पता होता है कि इनके घर में साथ बेजे बरतन साफ करता है उनके घर में नौ बेजे बरतन साफ करना होता है उनके घर में ्टाहव होगा लेकिन बिल्कुल टाइम मेनेजमेट मेरे सेवा करती है या करता है वह बिल्कुल टाइम मेनेजमेट से करते हैं यह करता है हमने नहीं वॉर और पर तको समझ गे यही गड़बड है आप अब अब जो सफल लोग होते हैं जो बिलकुल हस्ते खेलते काम कर रहे हैं उनको समय का कोई दबाव नहीं होता है कभी ट्रेंड दोड़त पकड़ने के लिए भागते नहीं हैं कभी इसको लंच मोग कभी भूल जाते हैं कभी चश्मा भूल जाते हैं कि किताब कुछ नहीं होता है सब परफेक्ट चलता है क्यों उन्होंने अपने समय की कीमत समझी है Time is money, time is money, हम सुनते आए हैं, लेकिन उसी को सबसे ज़्यादा बर्बाद करने का हमारा स्वभाव है, हम तै करें, कुछ रहे जाए तो रहे जाए, समय बर्बाद नहीं होने दूगा, उसी समय में से 24 गंटे मेरे पास भी है, 24 गंटे आपके पास भी है, इस्वर ने इसमें सा अमाजिक न्याई व्यवस्ता की हुई है। अमीर से अमीर को भी 24 गंटे हैं, गरीब से गरीब को भी 24 गंटे हैं। और इसलिए उसका सरवाधिक अच्छा उपयोग करने की आदत आसानी से बनाई जा सकती है। Sir, Pathankot से एक student जुड रहे हैं, नाम है Amit Chauhan. Namaskar Sir, Myself Amit Chauhan, a Science graduate student from AB College Pathankot. I am very happy to be a part of Pariksha Pechakshah. And my question from you is, what is the key formula to developing the attitude of accepting studies as a source of fun and interest, not stress? Thank you. ताकि हम पढ़ाई को फन और इंट्रेस्ट की तरह लें, तनाओ की तरह नहीं. बाइनी एक्जाम के स्ट्रेस से ही संबंदित सवाल पूछा है, सुरप्रीत जगॉल ने, काथमांदू से ये एक student है। Good morning sir, I am Supri Dangol, a student of Kendri Vidyalek, काथमांदू. And I live in Kathmandu. We start living with the term examination since our primary classes. This becomes part of our personality. Do you think exams are helpful for improving our personality or do exams obstruct our all-round development? Thank you sir. Thank you sir. बानिनी क्या आप सोचते हैं कि exam व्यक्तित्व को निखारती है या फिर exam हमारे व्यक्तित्व के पूर्ने विकास में रुकावट है? बानिनी कृप्या इन दोनों ही सवालों के बारे में हम सब को कुछ बताएं. देखिए कसोटी बुरी नहीं होती है, exam बुरी नहीं होती है. हम उसके साथ किस प्रकार से उसके तरफ देखते हैं, हम उसके प्रकार से उसके साथ deal करते हैं, उस पर depend करता है. और मेरा तो सिदान्द है कि कसोटी कस्ति है, कसोटी कोशने के लिए नहीं होती है. लोग कसोटी कोई कोस्ते हैं अच्छुली अगर हम अब मान दीजे किसी को ओलेंपिक खेलने के लिए जाना है अगर वो तहसिल में खेला नहीं है डिस्टिक में खेला नहीं है स्टेट में खेला नहीं है इंटर स्टेट नहीं खेला है नेशनल नहीं खेला है और वो ओलेंपि इसलिए हम एक्जाम को कसोड़ी को एक अवसर माने यह opportunity है अगर हम इसको opportunity मानेंगे तो आपको इसका आनन्द आएगा और जब चुनावती होती है तो एक इश्वर ने हर व्यक्ति के अंदर एक extraordinary ताकत दी होती है अब देखिए आप नॉर्मल आवाज में कभी बात करते हैं लेकिन बीड में किसी को बुलाना है तो एक ऐसी energy आपके अंदर आए तो नहीं जोर से बोलते हैं जैसे आर्मी का कोई अफसर की भी आवाज निकले इतनी बिड़ी आवाज निकलती है बहले एक पल के लिए निकलेगी लेकिन उर आपके अंदर बहुत कुछ पड़ा होता है आपने अफसर करना चाहिए कि इस कसोटी के समय मेरी वो कौन सी शंताजी अबर करके आई है कभी-कभी तो आपने भी देखा हो कि ऐसी चीज़ें आपके मन में से आती होगी ऐसे विचार आते होंगे दोस्तों के साथ बात्चीत को परखने के लिए आपका अपना कोई मेकेनिजम नहीं है तो यह एक्जाम वो आपको अवसर देती हैं आपके अपने सामर्थ को परखने के लिए दूसरा हम एक्जाम के लिए जिन्दगी न जीए हम खुद के लिए जिन्दगी जीए जब हम खुद के लिए जिन्दगी जीते हैं, हमें लगता है कि नॉलेज होना चाहिए, अगर अक्वायर करना शुरू करें, तो आप देख लीजिए, मार्स अपने आप फॉलो करेंगे, आपके पीशा करते हैं, आपके दरवाजे आपके खड़े रहेंगे, लिकन गलती हम करते हम मार्स के पीशे भागते हैं, जिन्दगी पीछे शूड़ जाती हैं हम जिन्दगी से जुड़ते चले नौलेज एक्वायर करते चले मार्स अपने आप पीछे आपके दोड़ करके आएंगे मार्स खुद आपको गले लगाने के आपके पीछे दोड़ेंगे और इसलिए इसको देखने का तरीका यह अगर आपका साफ शुत्रा होगा तो मुझे विश्वास है कि एक्जाम कभी भी कभी भी बोज नहीं लगेगी सच मुझ मैं तो एक्जाम को एक उत्सव के रुप में एक अवसर आया है चलो वहां मजा आया गया तो खेद देखता हूं क्या करता हूं यह मूड चाहिए माननी प्रधानमंत्री जी अलिगर मुस्लिम युनिवर्सिटी से मुहमत सलीम एक स्टूड़न्ट है जो आपसे कुछ पूछना चाहते हैं नमस्कार सर मेरा नाम मुहमत सलीम है मैं अलिगर मुस्लिम मिस्षद जैले में बिये ललबी प्रधम वर्स का चात्र हूं मैं सोचता हूं बरामी क अच्छा पास करने के बाद चात्रों के मन में सबसे बड़ा प्रस्णिया होता है कि कैरियर का चुनाओ कैसे करें उसी परकार दस्मीक अच्छा पास करने के बाद छात्रों के मन में ये प्रस्ण उठता है कि कौन सी स्ट्रीम का चुनाओ करें पेरेंट्स बच्चों की रूची को ना समझते हुए उन्हें साइन्स स्ट्रीम में जाने के लिए बात दिखरते हैं और अब बनारस इंदू उनिवर्सिटी से शांभवी शुकला जोकी एक छात्रा है आपका मार्ट दर्शन चाहती है नमश्कार सर, इस शांभवी शुकला, student of BA 3rd year, वसंता कॉलेज, राजघाट, BHU, वारानसी Sir, my question is, it is the time for the preparations of my master's entrance exam So sir, please guide me for acquiring better job and career opportunities. Thank you very much sir Master's entrance exam की तयारी कर रही हूँ, हम bachelor's students की जिंदगी का ये एक नया दौर है बेहतर नौकरी तथा कोर्स को पाने में आने वाले चिनोधियों के बारे में, कृपिया हमारा मार्ट दर्शन करे अधान मंत्री जी, मेरा आपसे ये सवाल है, कि जैसे हर बच्चे का aptitude अलग-अलग होता है कुछ लोग लिख सकते हैं, कुछ लोग गाना गा सकते हैं, कुछ लोग दान्स कर सकते हैं पर जरूरी नहीं है कि वो लोग maths कर सके, science कर सके जो हमारे देश में बहुत बड़ी बात मानी जाती है, maths और science करना तो हमने माब आपको ये कैसे समझाए, कि अगर हम नहीं कर सकते हैं, maths या, science तो हम कुछ और चीज में बहुत अच्छे हैं, और ये कोई ऐसा बहुत बड़ा बात नहीं है, कि हम किसी एक चीज में अच्छे ना हो तो हमने माब आपको ये कैसे समझाए, कि अगर हम नहीं कर सकते हैं, maths या, science तो हम कुछ और चीज में बहुत अच्छे हैं, और ये कोई ऐसा बहुत बड़ा बात नहीं है, कि हम किसी एक चीज में अच्छे ना हो पारिनीक रिपिया, इस बारे में हम सब को प्रेरिना दें आपकी चिंता बहुत स्वाबाविक है, कि बच्चों को प्रॉपर गाइडनस नहीं मिलता है, ऐसे समय है, एक सही मारदर सम्म मिलना चाहिए, वो नहीं मिलता है कि लोग अपने अपने अनुभव की बातें बताते रहते हैं, मा एक सुजाव द देगी, तो पिता जी दूसरा सुजाव देगे, तो अंकल तीसरा सुजाव देगे, महले के दोस्त और छोथा सुजाव देगे, और हम कन्फ्यू जोगाँए, एक कारण यसे हैं, हमें अपन विशे में पता है क्या मेरा अपना पैशन क्या है मेरी रूची किसम है और मैं मेरी रूची के अनुसार इसके पहले कुछ कर पाया हूं क्या मेरे सपने क्या है वो बात की बात है पहले मेरा पैशन क्या है और उसके बाद आप माणबाप को भी कर सकते हैं देखिए आठफवी कक्षा में मैं इसमें असा किया था नौमी मैंने इस सकिया था मेरी टीचर मुझे बता रहे थे उस समयं तहसिल के अंदर जब कमपडिशन था तो मैं गया था में ये कर कर आए था मुझे लगता है कि मेरे भीतर ये ताकत है कि कभी हमने अपने टीचर जिसके प्रति हमारा लगा उनके साथ बाते करनी चाहिए इस हम आप मुझे चार साल से पढ़ा रहे हो मुझे देखते हो आपको क्या लगता है कि मुझे क्या करना चाहिए और ऐसा नहीं कि टीचर समय नहीं देते हैं अगर को विद्यार्थी टीचर के प्रति आत्मिय भाव से जोड़ता है तो इस टीचर को भी लगता है हाँ इस विद्यार्थी कि मैं समय दूं उसको उसको गाइड करूं उसको भी लगता है लेकिन ज् कि आपको क्या मुझे बराबर याद है मैं बहुत साल पहले बढ़ोदा में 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 सुनिवर्सिटी के होस्टेल्स में जाया करता था स्टूडन्स से परिचे करने के लिए यह कुई मैं 77, 78, 79 के कालखन की बात कर रहा हूं तो उनसे मिलता था बैठता था बात करता था तो मैं इसा उनको पूछता ठीक है अब कम मन में एरादा क्या है क्या सुचते है तो चाहता तर बच्चे जवाब देते थे एक बार ग्रेजुट हो जाओ झा अगे का पता ही ने सो एक बार ग्रेजुट हो जाओ एक बार मैं पूछ रहा था तो एक बच्च्चा महां गुजरात की कि मैं भुले छाना चाहते हो काइद नहीं बूले राजनृति पर नहीं जाना है कि वह झुल मुझे बाबू बननाБो थे इतो तो बोले सासन करते हैं थि जाते हैं कि कि मुझे ये मैं ये साल पहले की घटना इसले सुना रहा हूं उस बच्चे को इतने क्लेरिटी थी कि मुझे क्या करना है और बाद में मैंने ज़रा जानका रही तो मैंने सुना कि वह ऐसे गवर्मेंट सिस्टिम में चला गया और अच्छी पोजिशन पर पहुंचा था उसके जो दोस्त लोग ते यह है कि हमारे मन में क्लैरिटी होनी चाहिए एभग ब्रैरिटी अप्ड थार्टस गर्फिर इन कंविक्शन में मेरा विश्मास होना चाहिए एंड करेक्टर टु एक्ट उसके अनुसार काम करने वाला मेरा ज़जबा मेरा श्री थामन मेरे बुत्ती मेरी समय यह अगर हम करें तो हम आसानी सुच दिशा में जा रहे हैं साइंस मैज उसका एक अपना महत्वा है लेकिन बाकि स्ट्रिम का महत्वा नहीं है यह जो हमारे देर पे सोच बनी है वो ठीक नहीं है साइंस और मैज में हमारी महत्वा होने के बावजुद भी जितनी मात्रा में वहां लोग जाने चाहिए नहीं जाते हैं चीनता कभी से और उसका कानन है कि प्राणविक कान में उसको उस प्रकान का जो मोटिवेशन मिलना चाहिए वो हमारी हाँ साइथ कुछ कमी है और उसके कानन कुछ टीचर्स ने कुछ कूल ने कुछ अभीभावक ने special interest लेकर कि इन चीजों को डेवलप किया तो बहुत आगे निकल जाते हैं कुछ लोग है ठीक है भाई graduate के कारखने में चले जाएंगे उदर से कारखने से निकलते जाएंगे यही चलता रहता है और इसलिए आपकी चिंता बहुत स्वाभाविक है मेरी सला यही रहेगी कि आप दबाव में आकर के मत स सोचिए आप अपनी क्षमता के आधार पर और उसमें किसी की मदद भी लीजिए ऐसा नहीं कि आप अपने आप पर बिलकुल सची होगा ऐसा नहीं हो सकता है कि आपका अपना जज्जमेंट गलत हो लेकिन अकर खुल करके बात करोगे तो शायद आपको सही मार्दरसन आपक से कहना चाहते हैं नाम है जैनत आहीं देखते हैं गूंसराल माणनी आपका फ्कलस 9 मोश को शायद आपक स्धित्र रिडीड फेले मॉष्जठेस आपने हुम्हने आपकोने आपकि अच्छी पिछली साल आपने हमारे पेरेंस को बहुत अच्छी अच्छी सलाह दी थी, इसका नतीज़ ये हुआ कि उनका नजरिया ही बदल गया, अब में अपने पेरेंस से मेरी एक्जाम तथा असफलता का डर इन सब के बारे में बातचीत करती हूं, उनका मुस्करा के ये कहना, you can do it यानि तुम कर सकती हो, मुझे और भी ज्यादा प्रेरिणा से भर देता है, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, मारनी इस भिशे में कुछ कहें आपने क्रेडिट मुझे दे दी, दरसल क्रेडिट आपके माबाप को जाती है, क्योंकि उन्होंने सही बात को पकड़ा, और पकड़ने के बाद, अपनी पुरानी जो भी हैबिट थी या इगो था, उसको छोड़ करके, नई तरीके से उन्होंने सोचने का विचार किया, ये बात साफ है, कि अभीभावकों का सकारात्मक रवया, बच्चे की जिंदगी की एक बहुत बड़ी ताकत बन जाता है, टीचर्स का भी, आपने देखा होगा, कुछ टीचर्स ऐसे होते हैं, जो तिन-चार बच्चों के पच्ची उनका लगा होता है, वो सवाल पूछेंगे तो उसके बात करेंगे, कोई आया स्वावल पूछना है, तो वो हाथ उटाता है, तो उसी को कहेंगे, अच्छा बोलो, उनको प्याना लगता है, उनको लगता है, वो तुरन ठीक कर लेता है, और उसके कानुन, क्लांस के बाकी बच्चों के मन में, उस टीचर के पती भी एक अभाव पैदा होना शुरू हो जाता है, एक जो सम्यक दर्ष्टी का अभाव होता है, उसका परिणाप होता है, उसी प्रकार से माबाप भी, कभी अपने यार दोस्तों के यहां गए हो, गए हो तो आपने देखा होगा, कि पता चले कहां इनका बेटा ने यह किया, तो उसको बुलाएंगे, सुन, देख जिसने क्या किया, यानि 25 लोगों की भरीब सभा में है, बृष्टेदारों के बीच में माबाप उसको महीं सिखाना साथ है, देख, यह मोहन भाई की बेटे ने क्या किया, देख, तू है जो कुछ करता नहीं है, हो गया मामला खता है, और ऐसी आदरत करीब सब को होती है, आप घर में भी जाओगे, तो सुनाएंगे, कि देखो, मामा का बेटा केतना आगे निकल गया, तुम कुछ सोचो, यह जो कमपेरिजन है, यह माबाप ने टीचर ने कभी ने करनी चाहिए, कभी ने करनी चाहिए, उससे उसको भहत निराशा मिलती है, उसको हतोचा ही कर दे यह एक ऐसा मरोवग्यानिक परणाम लाती है, जिसकी साथ हमने भी कल्पना निकी है, हमारा काम होना चाहिए, उसको प्रोच्षाइद करना, ठीक है, वीक है बच्चा, लेकिन वो वीक क्यों है, क्योंकि आपने 90 परसंट वाले की तुलना करना शुरू किया, इसलिए आपक बेटा तुमने मेरा नाम रोशन कर दिया, पच्पन से साथ की जो खुशी है, वो उसको साथ से नबे ले जाने की ताकत दे सकती है, लेकिन नबे क्यों नहीं लाया, इसलिए साथ को कोस्ते रहोगे, तो बच्चा साथ से चालिस की और चला जाएगा, साथ के सतर की और नही अशक है, हम कोस्ते रहेंगे, हम उसको नीचा दिखाते जाएगे बच्चों को, तो हम उसको कभी ताकत वर नहीं बना सकते हैं, मैं सरकार में काम करता हूँ, अगर मुझे कोई छोटी भी बात किसी अफसर को कहनी है, तो अलग से कभी मिल जाए तो बताता हूँ, को देखो जूठे नहीं होती हैं, उन्होंने भी अपने समय की जो भी शक्ती है, अनुभवे पुरा निचोड दिया होता है, ठीक है, प्रधान मंत्री की अपरिक्षा के अरदा दो कदम पीछे रह गया होगा, लेकिन उसके कारण, उसकी महनत बेकार नहीं है, टीम स्पिरिट के अपने रेकोर्ड से कीजिए, आप अपने रेकोर्ड ब्रेक कीजिए, आप अगर खुद के रेकोर्ड ब्रेक करेंगे, तो आपको कभी भी, कभी भी निराशा की गर्त में डूबने का मोका नहीं आएगा, आप अपने आगे बढ़ना, और उसमें आपको पता है, उसमें आ तो यार मैं तीन के साड़े तीन कैसे कर लो यह बढ़ला बहुत जरूरी है अगर यह आपने कर लिया तो मैं नहीं मानता हूं किसी तनाव से आपको गुजरना पड़ेगा अगला सवाल तेहरान से है माननिय स्टूड़न जैपरीट सिंग का कहना है मेरा नाम जैपरी सिंग शापुरी है मैं केंदर विदालय तहरान अमबेसी आफ इंडर स्टूड़ में पड़ता हूं मैं तहरान एरान से बोर रहा हूं सर मेरा आपसिक सवाल है सीखते समय तारीफ मिले तो सीखने में जादा मन लगता है तो हमारे पेरेंट्स और टीचर्स ये सब क्यों नहीं अपनाते क्लास में दो-तिन बच्चों को छोड़के बाकी बच्चों के अच्छा करने पर भी उन्हें तारीफ नहीं मिलती तो सर क्या आपके साथ भी ऐसा होता था धन्यवाद पुरा सवाल उनका समझ नहीं पाया हूँ कि शायद वोगे कहना चाहते हैं कि कि खूल में या घर में कुछ बच्चों को तो बड़ा प्रोथ्षान मिलता है लेकर कुछ को नहीं मिलता है कि यह धना एक तो यह सब हम को क्यों नजर आता है कि इस बात पर हमारा ध्यान क्यों जाता है कि इसका कारण यह है कि हम ओवर कॉंसियस है और बीतर से हम बीक है जब तक कोई पुछकारता नहीं है कि सहलाता नहीं तब तक मुझे मेरे किये हुए का आनंद आता नहीं है जिसके भीतर आत्मे विश्वास होता है वो तालियों के गुंज कितनी बजी कितनी नहीं बजी इसकी परवानी करता है उसको विश्वास होता है और मैं मानता हूँ कि सबसे पहले ये बाकी चीजों के उपरां आपके भीतर अपने आप पर वो विश्वास होना चाहिए कि कोई सरा या कोई हमें सरा या नसरा है कोई पुछका रहे या नपुछका रहे हमारे लिए कोई अच्छा करे या न करे लेकिन कि मैं खुद एक स्थिती ऐसा पदा करूँगा कि कभी ने कभी मेरे टीचर को मुझे नौटिस करना पड़ेगा उनको चैलेंडी करना है मन में रखना है मैं उनको जीत के रहूँगा और एक बार आपने उनको जीतना तहे कर लिया था देखिए बच्चे में ताकर दोती है तीन महेने में टीचर को जीत लेगा एक और विशे भी बीच में एक सवाल आया था मेरे मुन में विचार आया देखिए कभी कमार क्या होता है टीचर भी उस बच्चे में विश्वास करता है या रूची लेता है जब टीचर को लगता है कि उसके परिवान जन बच्चे में इंट्रेस्टेड है ऐसे बहुत माअबाप होंगे, जिन्होंने बच्चे को साथवी से दसवी या बारवी तक कौन टीचर पढ़ा रहा है, पता ही नहीं होगा क्या कभी बच्चे के जन्मदीन पर दोस्तों के साथ माअबाप ने टीचर को बुलाए क्या किया माबाप कभी स्कूल में जाकर कि किसी टीचर का जन्मदीन है बच्चे ने कहा कि मेरे टीचर का जन्मदीन है माबाप स्कूल चले गए बच्चे के टीचर के जन्मदीन पर बढ़ाई दी और कहा देखे में तो घर में बच्चा मेरे पार तो तीन उसको लगेगा कि भाई ये ये बच्चा तोना ने मुझे सोप दिया है मेरी जीमेवारी है लेकिन अभिभावक का ये रोल ही नहीं रहा है तीचर को न कोई अपने घर बुलाता है न माबाप फुर हम जाते हैं तो कोई जाते हैं बच्चे ना के कह दिया हो कि टीचर नो में मुझे डाटा बस हो गया माबाप सच क्या जूड का बच्चा क्या कर रहा है का नहीं कर रहा है और कोई मुसीबत की बिमारी रो रहा है क्या है बहाने बाजी कर रहा है कुछ नहीं क्या समझते हो मैं RTI करूंगा मैं FIR लगवाउंगा बहुत माबाब होते हैं जो अपने बच्चे में कोई कमी मेस्वस नहीं करते हैं और उसके कारण अपना तो साई दिल को समझ जाता होगा लेकिन बच्चे की जिन्द के लिए समस्या पाता हो जाएं अच्छा है टीचर, मैनेजमेंट, स्टूडन्ट एंड परेंट्स इन चतूसक का एक मेल होना चाहिए इंटर कनेक्टेड होना चाहिए वो अपने अपने तरीके से चारों कौने में अलग काम करेंगे नहीं होगा ये वेवस्ता सहज रुप से विक्सित हो सकती है और उसका परणाम भी मिलता है और मैं मानता हूँ कि हम लोगों की कोशिश रहनी चाहिए कि जिन सिख्षकों के पास हम पढ़ते हैं उनके प्रती पूरे परिवार का एक आधरफाव पैदा वो टीचर के पास जितना भी जान है वो आपके लिए वो निचोड देना है अब देखना आप देखना स्पेशल अटेंशन करेंगा मारणी कोवेट से एक छात्रा ही है सारा सदव वो अपने मन की बात आप से शेर करना चाहती है Good morning sir, I am Sarah Siddharp from the Indian Community School, Kuwait I am originally from Hyderabad, India As a student of class 12, I have been observing a mismatch between the questions asked in the examination and the objective with which we are being taught Our teachers often say that we have to emerge as good human beings but our exam papers do not reflect this concern So I have a suggestion for our education system Examination needs to be linked with our broader aim of education and every student, parent, teacher and the board examiner must be aware of this Thank you sir I am a class 12th student, I am observing this thing that we have asked questions on the exam and what purpose we are studying, there is no need to be involved in it Our teachers often say that we should be a good human but this concern is not obvious in the question Our education system is a problem that we need to be involved in the course of education and all teachers, students, parents, board examiners all need to be involved in this matter I mean, we should all go to this matter I mean, in this matter, we should all go to this matter Look, in the heart of education, there are all these things in the course of education which is a difference in the course of education, there are all these things in the course of education अब जैसे मान लीजिए कि स्कूल के अंदर अपने देखा होगा कि कहीं पर तूरिस प्लेस पर आप जाएंगे तो पांचवी छटी सात्वी कक्षा के बच्चे अगर कि वहां तूरिस की रूप में कहीं स्कूल बस आया है और टीचर ने बताया कि ऐसे चलना है तो सभी बच् करके पूरा टूट देखेंगे टूट प्रोग्रम ऐसे करते ने अब यह सिख्षा में नहीं है लेकिन यह उसने जो सिखाया क्या वो जिंदगी से जुड़ा हुआ विशे नहीं है क्या डिसिप्लिक मतलब यह मैं नहीं कहता हूं फिर आत पर ऐसे करना ही बता है कि कहने का आत पर है किosinse सब चीजे होती है हमारा उस पर ध्यान नहीं होता यह तो जो टीछर बताता है वह वह शिलेबस का तो ग्यान देता है लेकिन यह चीज जिन्दगी में कैसे काम आती है वह नहीं बताता है हाखिकत यह हैं कि सिक्षा के हर पहलू को जिंदगी के साथ रेलेवेंट करके पेश करना यह टीचर्स को हभी होनी चाहिए उसको आता हूं मैं छोटा सा बताता हूं मैं जो छोटा था तो हमारे एक टीचर थे मैं सरकारी स्कूल में पढ़ा था गवर्मेंट प्राइमरी स्कूल में और मेरा जो गाउं था वो गायकवाड स्टेट था तो गायकवाड राजा की विशेस्ता थी जहां भी उनका राज होता था वहां प्राइमरी स्कूल होती थी बच्चियों के सिक्षा कंपल्सरी होती थी पोस्ट आफिस होती थी तालाब ह उनकी स्कूल थी तो सरकारी स्कूल थी मैं उस पर पड़ता था हमारे टीचर की विश्यस्ता थी वो क्या कहते थे हम सभी स्टूड़न को कहते थे कि चलो तुम पांच खड़े हो जाओं तुम कल घर से तुम पांच मुंग के दाने लाओंगे तुम साथ मुंग के दाने लाओ दूसरे को कहते थे तुम तीन चने के दाने लाओगे पांच चावल के दाने लाओगे ऐसा वो अनके कुछ दाने जाता नहीं थोड़े ले क्या बच्चा क्या करता था याद रखता था कि मुझे पांच मुंग के दाने ले जाने तो घर में किसको मुंग कहते हैं तो सिख जा था ओर फिर पिड़ टीचर क्या करते थे सारी चीज़ों को मिक्स कर देते थे फिर बच्चों को कहते थे अच्छा भाई पांच बत्चे आ गया ओ इसमेंसे एक को कहें कि चना पांच चना नुकर तुझकों एरिटम्टिक आ गया चना पहचान गया, दीसरों के कहते हैं, चावल पाज उठाओ, दिखाओ, याने पढाने का उनका एक अपना तरीका था, अब बात छोटी है, लेकिन जिन्दगी से कैसी जोड देते थे, मतलब की सिक्षा में सब नहीं ऐसा है, नहीं है, होता सब है, गीत होता है, संगीत होता है, स रंकिंग, रंकिंग, वही समस्या सुरू हो जाती है, जीवन को हम खोल गए, जीवन को विस्तृत कर दें, हर चीज में से अपना अपन सीखना सुरू कर दें, अपने आप देखिए, खुद की जिन्दगी बढ़लेगी, परिशर की जिन्दगी बढ़लेगी. सर, मॉली सिंग है, जो यहाँ पर इस वक्त मौजूद है, हमारे बीच में, यह आगरा की हैं और पढ़ती हैं, कुछ पूछना चाहती हैं. नमस्कार आदर्णिय प्रधानमंत्री जी, मैं हूँ मॉली सिंग, ठाकुर तेट सिंग डिगली कॉलेज आगरा से, और मेरा सवाल आपसे यह है, कि बहुत सारे स्टूडेंट्स घर से दूर रहकर पढ़ाई करते हैं, वो नई जगा पर जल्दी अडाप्ट नहीं हो पाते कई सारे स्टूडेंट्स को होम सिखनेस और डिप्रेशन का सामना करना पड़ता है, तो वो कैसे इस सिचुएशन को हैंडल करें, और कैसे उनके पेरेंट्स और टीचर्स उनकी मदद कर सकते हैं, धन्यवाई, माननी यह आखरी सवाल है, कृप्या इस बारे में हम सब को कु है, वो बहुत परेशान करने वाली बात है, भारत की जो मुलभूत समाज रचना है, उसमें इस प्रेशर को रिलीज करने की ववस्ता है, सहज ववस्ता है, लेकिन दुर्भाग्य से समाज ववस्ता में जो परिवर्तन आए है, परिवर्तन तो आते रहते हैं, वो कोई बु यह जिसने स्थिति पैदा की, पहले हमारा जॉइन फैमिली हुआ करता था, और जॉइन फैमिली होने के कारण, बच्चा दो बाते पिताजी को नहीं कह सकता था, उट दादी मा के आगे कह देता था, मन हलका हो जाता था, दो बाते दादी मा से कहता था, लेकिन लगता था, कि ज़र माँ से पूछ लू तो वहां जाकर एक प्रकार से उसको एक अवसर मिलता था अपने आपको एक्सप्रेस करने का आज स्थिती एसी है कि एक्सप्रेशन के लिए कम सप्रेशन के लिए जादा इस तरफ हम बढ़ गए हैं और ये जो कुकर फट जाता है उसका मूल कारण यही है कि इस प्रकार की भाब भर जाती है उसको बाहर निकलने के लिए जगा चाहिए इससे बाहर निकलने के लिए जगा चाहिए माबाप ने बच्चों के साथ उसकी रूची के अनुसार खुले पंसे बाते करनी चाहिए तो अगर माननी जो होस्टेल भी चला गया तो उसको विश्वास है कि इस परिच्थित्यों को मेरे माबाप को मैं बता हूँ गा तो समझेंगे लेकिन अगर आप कटॉफ है और कितने मांस राए क्यों देर से आए किसके साथ गए थे फोन किस पर बात करें इसी में लगे रहे तो एक एक कटॉफ स्टेज बहुत बड़ी समस्या पैदा करता है दूसरा यह माबाप का जिम्मा है कि यह डिप्रेशन अचानक नहीं आता है कि बहुत एक लंबी प्रोसेस होती है कि कुछ एक होता है जो excitement में कुछ कर दें वो अलग बाते लेकिन जाता तर धीरे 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 वह लुडगता जाता है जागरुक माबाप देखते हैं क्या बात है भई यह पहले तो बड़ा अग्रह करते थे खाता नहीं था अच अचानक उसका वेड़ बढ़ रहा है साइकोलोजी के लिए क्या हुआ है तुरंद माबाप देखते हैं कुछ होगा तब यह इस्ट्रेस में है कुछ नो कुछ जादा खा रहा है कि कभी सोता नहीं था दो पर को आज ऑफसे आ गया अचानक सो गया कम्रे में चला गया तो पर भी जाते हैं माबाप ने देखना चाहिए कि वहां किसन किसी परिवार से उसको हम जोड सकते हैं कि बैचे को जान पहचान माले किसी से उसके लिए थोड़ा खर्च करना पड़े तो खर्च करना चाहिए और उन से कहना चाहिए ज़रा भई सबता में एक दिन जब भी हो आना और बच्चे में अगर थोड़ा बहुत होगा तो हो उसको एक दीरे दीरे एक नया परिवार मिल जाएगा फुल जाएगा दूसरा काउंसिलिंग से हमने संकोच नहीं करना चाहिए कभी कभी तो माबाप को लगता है कि कहीं लीक हो जाएगा तो किसी को पता चले है कि बेटे का कॉंसिलिंग चल रहा है हम उसे इजद भी गवाते हैं बच्चा भी गवाते हैं कोई संकोच नहीं करना चाहिए थोड़े से भी सिम्टम्स दिखते हैं हमने उसको कॉंसिलिंग करना चाहिए बच्चे के साथ सही तरीके से बात करने वाले एक्सपर्स होते है वो दीरे दीरे उसके भीतर की जो भी बिमारियां है उसको निकाल देते हैं लेकि होस्टेल में जो रहते हैं उनको मेरा एक छोटा सा अपना अनुह के आधार में मैं बताता हूँ यह कर सकते हैं काम हो सकता है कुछ गटना ने आपको परिशान कर दिया है या कुछ आपने सुना है आप बेचेन है मन का आक्रोश मन की वेद्रा कैसे प्रकट करना आप कुछ नहीं आप हो सके तो होस्टिल के बाहर जाईए किसी पैड़ पे नीचे अकेले बैठिये और एक नोटबुग ले जाईए उस कागज पे सारी घटना का वर्ण लिखती जीए लिखते चले जाईए क्या हुआ कैसे हुआ किसने क्या कहा खुद को क्या लगा सारा जितना जैसे फिल्म दिखती है सही सारा लिखते चले जाईए फिर उसको पढ़िये मत वहीं पर उसको फाड़के जेब में टुकड़ डाल दीजिए स्वच्छ भारत है तो फिर भी मन हलका नहीं हुआ दुबारा लिखिये पहले अगर आपने आठ पेज लिखा होगा दुबारा लिखियो तो तीन चार पेज में हो ही बाता आ जाएगी फिर भी उसको फार दीजिए तुकड़े जिम में डाल दीजिए तीसरी बार लिखिये अब देखोगे तीसरी बार वही बात एक डेड़ पेज में आ जाएगी भीतर का जो है वो कागज पे टपकता जाएगा अंदर से कम होता जाएगा आप एपसलूटली रिलक्स पिल आपको ये भी डर नहीं रहेगा आपको ये भी डर नहीं रहेगा कि कोई पढ़ लेगा तो किसी को बताऊंगा किसी को बात क्यों बताते नहीं है डर लगता है यार इसको बताऊंगा वो किसी और को बताएगा तो मेरी तो बहीज़ित हो जाएगी खुदी अंदर एक जगा है खुदी लिखें उसको फार दें आप देख लेना घर में भी ऐसा वातान बिगड़ गया हो मम्मी नाराज हो जिकना हो पड़ाना हो और मान लीजिए आप लगते हैं आप अलग से बैठ करके लिख लीजिए आपके भीतर की सारी जो मानवी जो विक्रुतियां है वो कागेज के साहरे से भार निकल जाएगी यही अल्टिमेट उपाई नहीं एक छोटा सा उपाई है यह छोटा सा उपाई भी कुछ पल के लिए तो आपका साहरा कर सकता है कुछ दिन के लिए साहरा कर सकता है खुद को खड़े होने की ताकत दे सकता है दूसरा कोई एक अगर हॉस्टेल में रहते है तो कोई senior student हो या teacher हो कोई एक हमने ढूंड के रखना चाहिए जिस पर हम भरोसा करें उससे कभी मन की बाते बताया करें कि देखो यार इस बार तो मा का फोली नहीं आया चीज बड़ी नहीं होगी उसके सामने को तो वो कहेगा वो आप से साथ उमर में छोटा होगा तो अरे चिंता मत कर यार मा काम में होगी हमें लगता है हमारी दभाई होगी हमारा उप्चार होगया क्यों किसरे क्या दिया रहां मां काम में होगी मेरा मन कहा चल रहा है दो घंडे से देखो आज जन्मदीर है मां का फोनी आए हो सकता है वह इंटरनेट कनेक्टिविटी का प्रॉब्लम हो हो सकता है मोधी सरकार की बाते कुछ भी हो लेकिन इंटरनेट नचलता हुग अब हम गुशा मापी निकालते हो टेकनलोजी फेलियर हो सकता है तो एक छोटा सा वाला अरे चिंदा मत करो चलो चलो खालेते हैं चलो यार फॉस्टिर में चलो खालेते हैं कोई बात नहीं तरह जन्मत दिन माने लुए अरे चलो पन जाते मेरे पासे जाधा नहीं चोकलेट एकाद दोस्त तनाव पुन जिंदगी को भी भावत हलके फुलके से ठीक कर लेता है मैं समयता हूँ जीवन ऐसा खुला पन हो जाए और मुझे तो मैं बहुत छोटी आयू से बाहर हूँ तो मैंने जिंदगी को एक अलग तरीके से देखा है अलग उतार चड़ाव से जिन् अब देखाया है और मैं समझता हूँ कि शायद मेरी जैसी जिनकी अलग थी तो सब को काम नहीं आ सकती है लेकिन छोटा साइप्रियास हैं लेकिन डिप्रेशन को लाइट नबच्चों ने लेना चाहिए नगार्डियन ने लेना चाहिए नटीचर ने लेना चाहिए यह अगर समय ते रहते सही तरीके से उनको साथ आप कॉम्मिनिकेट करेंगे बातचीत करेंगे समय बिताएंगे स्थिती को बड़ी आसानी से निकाला जा सकता है और भारतिय समाज विवस्ता ऐसी रही है कि जिसने हमें परिवार में ही एक प्रकार से हमारा डियने ऐसा बना हम ऐसी चीजों को आसानी से जेल सकते हैं ऐसी चीजों से जूच सकते हैं और ऐसी चीजों से जिंदगी के रास्ते खोच सकते हैं मुझे भी स्वास हैं कि आप लोग भी इसके दिशा में आगे बढ़ेंगे मैं मैं समत्ता हूँ यह आखरी सवाल था मुझे बहुत अच्छ करने का मौका मिला लेकिन मेरी अभीभावों को से एक आखरी एक बिंती है कि आप कभी अगर आपका बेटा 14 साल का है तो दिन में एक बार माँ और बाप दोनों दिन में एक बार आप जब 14 साल के थे तब क्या होता था तब आपके मन में विचार क्या आते थे तब आपके माबाब जो करते थे उससे आपको क्या होता था एक बार याद कर लेंगे आपके और आपके बच्चों के बिच का तनाव कभी नहीं बढ़ेगा खुद ही एक बार याद किजिए कि आप 14 साल के थे तब क्या होता था तो 14 साल के बच्चे के साथ क्या करना वो आपका ही अनुखों आपको सिखा देगा आपके माबाप से आपने जो सिखा है वो सिखा देगा लेकिन बहुत माबाप है वो अगर पचास के हो गए तो चाहते हैं बच्चा भी पचास के हिसाब से उनसे बात करे आवशकता है बेटा चौदा का है बाप पचास का है बाप चौदा का बन करके उस बेटे को समझने की कोशिश करें काफी समझ साएं परिवार के शुर्जाई भी मैं फिर एक बार आप सबको बहुत-बहुत शुब कामनाई देता हूँ ये एक्जाम उत्सव बने आप जीवन को सफल बनाए जिन्दगी को जीते गुण संपदा आपकी जिन्दगी की ताकत है पर्चे में लिखे हुए गुणांक ये जिन्दगी में अल्टिमेट नहीं होता है हम अपने आपको educate भी करें अपने आपको train भी करें जीतना महत्वा education का है उतना ही महत्वा जिन्दगी में training का है ये संतुलन बना करके चले, मेरी आप सबको बहुत बहुत शुब कामना आए बहुत बहुत धन्यवाद